मिलने की तुम कोशिश करना, वादा कभी न करना। मिलने की तुम कोशिश करना, वादा कभी न करना। वादा तो टूट जाता है, वादा तो टूट जाता है, वादा तो टूट जाता है, वादा तो टूट जाता है। जब भी तेरा जी चाहे तू पास मेरे आ जाना, मेरा प्यार बस तेरे लिए है, तू ना कभी घबराना। जब भी तेरा जी चाहे तू पास मेरे चले आना, मेरा प्यार बस तेरे लिए है, तू न कभी घबराना। लेकिन सपनों में मिलने की कोशिश कभी न करना, लेकिन सपनों में मिलने की कोशिश कभी न करना। सपना तो टूट जाता है, सपना तो टूट जाता है, सपना तो टूट जाता है, सपना तो टूट जाता है। मिलने की तुम कोशिश करना, वादा कभी न करना। मिलने की तुम कोशिश करना, वादा कभी न करना। वादा तो टूट जाता है, वादा तो टूट जाता है, वादा तो टूट जाता है, वादा तो टूट जाता है। Hello friends, this is Vijayraj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP। आपको एक बार फिर से Reasoning के कैलेंडर क्लास में तहे दिल से स्वागत करता हूं। अभी तक आपने पहले वाले वीडियो में देखा क्या जाना, लीप वर्ष के बारे में, अधिवर्ष और सामान्य वर्ष के बारे में। सप्ताह में सात दिन होते हैं और सात दिन पर वही दिन आते हैं, ये सब आपने अभी तक पढ़ा। अब मैं आपको आगे की जानकारी देने से पहले थोड़ा सा पीछे वाले ज्ञान को आपके सामने रखता। तो सबसे पहले आप आगे बढ़ने से पहले आप एक बात समझ ले कि वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, आप लाइन बाय लाइन वीडियो को देखिएगा। जब वीडियो पूरा समाप्त हो जाए ना और आपको लगे कि वीडियो सबसे अच्छा है, अच्छा ही नहीं सबसे अच्छा है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर नए व्यूअर्स हैं तो बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। लेकिन आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं कुछ और बेहतरीन जानकारी। आप कैलेंडर से तो अच्छी तरीके से परिचित ही हैं, जो पहले वाले वीडियो में भी आपको मिला था देखने के लिए। देखिए यही तो है सिंपल सा एक कैलेंडर नहीं, जिसमें आप जानते ही हैं ये 2020 का कैलेंडर मेरे हाथ में है। और आपको मैं एक बात बता दूं कि सप्ताह में सात दिन होते हैं, रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार। इसी सात दिन का ही तो खेला है ना कैलेंडर में। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास कैलेंडर है, 2020 का कैलेंडर है, अगर 2020 को 1 जनवरी 2020 को, इसको हम इस तरीके से भी लिखते हैं। अगर आप ही देखिए, जब आप कैलेंडर अभी देख रहे थे तो आपको दिखाई दे रहा था 1 जनवरी जो था 2020 का, वह देखिए बुधवार था। तो 1 जनवरी 2020 को यहां पे गौर से सुनिएगा, ये पिछले वाले क्लास को थोड़ा सा रिवाइज कर रहा हूं। ये कौन सा दिन था? बुधवार था। और अगर आपको इसमें चूंकि 7 दिन पर तो वही डेट रहते हैं, तो 8 तारीख जब आएगा जनवरी 2020 को, तो भी कौन सा दिन होगा? बुधवार ही होगा, क्योंकि 7 दिन के बाद दिन जो होता है से क्या होता है, रिपीट होते रहते हैं। आपको तो पता ही है, 8 को भी बुध होगा, फिर 7 दिन बढ़िएगा, 15 तारीख को भी क्या हो जाएगा, बुधवार ही हो जाएगा। नहीं, अगर इस तरीके से 22 तारीख को भी देखिएगा तो भी कौन सा दिन होगा, बुधवार ही होगा। अगर आप 29 तारीख को देखिएगा तब भी आपको कौन सा दिन मिलने वाला है, तो यह आपको बुधवार ही मिलने वाला। अब यही नहीं, अब थोड़ा सा गौर कीजिए, ये तो आपको समझ में आ रहा होगा, आप इसे नोट कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब आगे हम बताते हैं, आपको गौर कीजिएगा।
कि अगर आपके पास यहाँ पे मान लीजिए कि 9 जनवरी 2020 की हम बात करें कि कौन सा दिन होगा, तो देखिए तो आपको 9 तारीख में से एक घटाई तो कितना दिन आ जाएगा, 8, और 7 दिन पर डेट होता है रिपीट, तो 7 से भाग दीजिएगा तो शेष कितना गिर जाएगा, 1, और यही शेष आपको बुधवार में एक जोड़ दीजिएगा तो कौन सा दिन आ जाएगा, गुरुवार आ जाएगा। यानी 9 तारीख को अगर आप देखेंगे तो गुरुवार, कैलेंडर से आप देख सकते। देखिए यही 2020 का कैलेंडर है मेरे पास, 9 तारीख है, देखिए गुरुवार है ना आपका, तो 7 से भाग देकर आप निकाल सकते हैं। लेकिन कुछ बेसिक जानकारी देते हुए मैं आपको आज कैलेंडर स्टार्ट करूंगा। आराम से पढ़िए, पैसेंस से पढ़िए, पानी ले लीजिए, खाना खा लीजिए और आराम से क्लास कीजिए। देखिए सबसे पहले एक क्वेश्चन से हम स्टार्ट करते हैं। निम्न में से, निम्न में से कौन सा लीप ईयर या अधिवर्ष नहीं है? देखिए आराम से पढ़िए, कोई हड़बड़ाहट नहीं है आज। ऑप्शन देखिए पहला है आपके पास 2004, बी नंबर देखिए 2003, यहां पे मैं 2008 कर देता हूं, और सी में देखिए 2000 और डी में कर देता हूं 100। अब बताइए कौन सा लीप वर्ष नहीं है। अब लीप वर्ष कहते किसे, आप पहले भी पढ़ चुके हैं अधिवर्ष के बारे में। तो अधिवर्ष जो होते हैं दो तरीके के होते हैं, एक होता है सामान्य वर्ष वाला अधिवर्ष और एक होता है शताब्दी वाला। लेकिन हर शताब्दी वर्ष अधिवर्ष नहीं होते, कौन से होते हैं? तो वैसे शताब्दी वर्ष जिसके अंत में कितने शून्य हो, दो, और वह कितने से भाग लग जाए, 400 से। जैसे एक एग्जाम्पल देखिए, मेरे पास है 2000, तो 400 से हमने भाग दिया, चार पचे पांच बार कट गया, तो ये हमारा शताब्दी वर्ष में लीप ईयर अधिवर्ष होगा। लेकिन अगर यहां पे रहेगा देख लीजिए 200, क्या 200 को 400 से भाग दीजिए तो लगेगा नहीं, तो ये हमारा शताब्दी वर्ष तो है 200, दो डबल जीरो है ना लास्ट में, लेकिन चूंकि 400 से भाग नहीं लग रहा है इसीलिए यह शताब्दी वर्ष होते हुए भी यह अधिवर्ष नहीं है। अब सामान्य वर्ष कौन होता है, जैसे उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ संतानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे और 2000।
ये तो शताब्दी में आ जाए। अब कहता सामान्य वर्ष कौन होता है जो अधिवर्ष हो? तो जिसमें चार से पूरा पूरा भाग लग जाए, जिसमें चार से पूरा पूरा भाग लग जाए वही जो है आपका क्या कहलाता है, सामान्य वर्ष कहलाता है। यहाँ पे देखिए सामान्य वर्ष में अधिवर्ष कैसे होते हैं, जिसमें चार से पूरा पूरा भाग लग जाता है। आप गौर कीजिए, इसको चार, देखिए चार से भी चेक करने का ना नियम होता है। आप केवल अंत वाले दो को भाग देकर चेक कीजिए, अंत वाले केवल दो को, ज्यादा को मत। देखिए चार से भाग दीजिए तो कट जाएगा ना, ये अधिवर्ष होगा। संतानवे नहीं कटेगा, अंठानवे चार दुनिया आठ चार नहीं कटेगा, निन्यानवे नहीं कटेगा, तो ये आपका समान वर्ष होगा। अब यहाँ पे गौर कीजिए, निम्न में कौन सा लीप ईयर अधिवर्ष नहीं है? अब सोचो ये तो चार से कट लग जाएगा, है 2008 भी चार से, देखिए अंत का दो चेक कीजिए, केवल अंत का दो और डिजिट, चार का नियम है कि अंत का दो डिजिट कटना चाहिए, तो ये भी होगा। अब देखिए ये तो शताब्दी है, 400 से भाग देकर देखिए चार पचे कट जाएगा, लेकिन ये भी शताब्दी देखिए अंत में डबल जीरो है ना, जब भी अंत में दो जीरो आ जाए शताब्दी है, तो शताब्दी को कैसे चेक कीजिएगा, 400 से भाग देकर, जिसके अंत में दो शून्य आ जाए ना, तो याद रखिएगा हमेशा 400 से भाग देकर चेक कीजिएगा। तो 100 में 400 से भाग दीजिएगा, आप ही देखिए 100 में 400 से भाग दीजिएगा तो क्या ये कभी कटेगा? इसका मतलब है कि लीप वर्ष नहीं होगा, लेकिन 4 से कट जाएगा, 4 से मत चेक कीजिएगा, नहीं तो फिर फंस जाइएगा। अगर आप नोट करना चाहते हैं तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो आइए आगे और क्वेश्चन पर डिस्कशन करते हैं। देखिए बिल्कुल बेसिक है, आराम से पढ़िए, धैर्य से पढ़िए, एक एक क्वेश्चन पढ़िए, आपको सब कुछ आ जाएगा। हड़बड़ाइएगा तो फिर कुछ काम नहीं बनेगा। नहीं, अब यहां से देखिए, अब क्वेश्चन है ये, ऐसे क्वेश्चन रहता है कि क्या प्रत्येक अधिवर्ष शताब्दी वर्ष होता है? क्या प्रत्येक अधिवर्ष शताब्दी वर्ष भी होता है? तो देखिए प्रत्येक अधिवर्ष शताब्दी वर्ष भी होता है, तो आप ही बताइए, प्रत्येक अधिवर्ष जब बता ही दिया तो अधिवर्ष यानी या तो चार से पूरा पूरा भाग लग जाएगा या कितना से लग जाएगा, 400 से।
लेकिन कह रहा है शताब्दी वर्ष, तो देखिए शताब्दी वर्ष, अधिवर्ष में शताब्दी यहां लिख दिया है, प्रत्येक अधिवर्ष क्या शताब्दी वर्ष भी होता है? तो जी बिल्कुल होता है। देखिए देखिए चार से, ये चार से उससे कटेगा तो पांच बार कटेगा। अब यहां पे गौर कीजिए, यहां अगर रहता आठ हजार रहता और चार सौ से भाग दीजिए, कट जाएगा पूरा पूरा। तो अधिवर्ष अगर है तो शताब्दी वर्ष भी हो सकता है। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन को हम थोड़ा सा और नचा के आपको बताएं, क्या प्रत्येक शताब्दी वर्ष, क्या प्रत्येक शताब्दी वर्ष अधिवर्ष होता है? प्रत्येक शताब्दी, शताब्दी माने अंत में दो गो शून्य वाला। देखिए जैसे मैं लिख दूं एक सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, उसके बाद इक्कीस सौ, अट्ठाईस सौ। देखिए क्या शताब्दी वर्ष, ये सब तो शताब्दी वर्ष है, सबके अंत में शून्य है ना, डबल डबल डबल। आप बताइए क्या यह अधिवर्ष होगा? क्या इसमें चार सौ से भाग लगेगा? क्या इसमें चार सौ से भाग लगेगा? क्या इसमें लगेगा? इसमें देखिए लगा के, और इसमें चेक कीजिए, और इसमें चेक कीजिए, तो इसमें तो लग जाएगा, लेकिन क्या इस सब में लगेगा? नहीं। तो क्या प्रत्येक शताब्दी वर्ष अधिवर्ष होता है? तो बिल्कुल नहीं। प्रत्येक शताब्दी वर्ष अधिवर्ष नहीं होता, कुछ हो सकता है, कुछ शताब्दी वर्ष अधिवर्ष हो सकता है, लेकिन प्रत्येक शताब्दी वर्ष कहे कि अधिवर्ष होगा तो नहीं होगा। आप स्क्रीनशॉट इसका भी ले सकते हैं, नोट्स बनाते चलिए। तो आगे बढ़ते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक बटन को जरूर प्रेस कर दें और शेयर करते रहे अपने दोस्तों को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपके लिए मैं ऐसे ही वीडियो बनाता रहूँ। अब जरा सोचिए तो, अब सामान्य वर्ष होते हैं उसमें कितने दिन होते हैं? तीन सौ पैंसठ, और सात दिन पर दिन रिपीट हो जाता है, तो तीन सौ पैंसठ दिन है, यानी एक वर्ष है। एक वर्ष में कितने दिन होते हैं? तीन सौ पैंसठ दिन सामान्य वर्ष में। तो भाग दीजिएगा तो सात से सात पाँच पैंतीस, सात दूनी चौदह, तो शेष फल कितना आ जाएगा? एक। और यही जो एक आता है उसी को हम जानते हैं कौन से दिन से? विषम दिन से। इसी को इंग्लिश में आप क्या कहते हैं? ऑड डे। तो प्रत्येक जो होता है सामान्य वर्ष उसमें कितने ऑड डे आता है? एक आता है। ऑड डे कितने आते हैं? ये किस वर्ष की हम बात कर रहे हैं? सामान्य वर्ष की बात कर रहे हैं। सामान्य वर्ष कौन सा होता है? जिसमें शून्य शून्य नहीं लगा हो, डबल शून्य नहीं लगा, यानी सौ सौ वाला की बात नहीं कर रहे। और सौ वाला भी हो सकता है, डबल जीरो वाला भी, लेकिन अधिवर्ष नहीं हो सकता। तो सामान्य वर्ष की बात करें, ये क्या कहना चाहता है वो समझ। ये कहना चाहता है कि मान लीजिए कि आपका 1 जनवरी 2020 को बुधवार था। 1 जनवरी 2020 को कौन सा दिन था? बुधवार था। आप कैलेंडर में जैसा कि आपने देखा भी है। अब समझिए, अगर पूछता 1 जनवरी 2021 को कौन सा दिन होगा, ऐसा क्वेश्चन आता। अब देखिए, ये तो 2020 आपका सामान्य वर्ष नहीं है, तो लीप ईयर है, तो हम हमको तो सामान्य वर्ष की बात कर रहे हैं ना। तो आप यहां गौर कीजिए, एक एक दो हजार उन्नीस को अगर मान लीजिए मंगलवार था, कौन सा दिन था? मंगलवार। और आपसे पूछा है 1 जनवरी 2020 को कौन सा दिन हो। अब देखिए 2019 सामान्य वर्ष है ना, क्योंकि 4 से भाग दीजिएगा, 4 से नियम में 2 में भाग दीजिए, दो अंक अंत से 2 अंक में, तो 4 चका 16, 3 शेष गिरेगा कि नहीं गिरेगा? तो क्या ये पूरा पूरा 4 से इसमें विभाजित हुआ, क्या कटा? नहीं। जब 4 से पूरा पूरा नहीं कटा तो इसका मतलब है कि ये आपका अधिवर्ष नहीं है। तो अधिवर्ष नहीं तो कौन वर्ष है? समान वर्ष है। और समान वर्ष में और डे विषम दिन कितना आता है? एक आता है ना। इसका मतलब है कि जब समान वर्ष रहे और एक साल का पूछे 365, देखते रहे एक एक दो हजार उन्नीस से पूछ रहे एक एक दो हजार बीस, तो एक दिन इसमें जोड़ दीजिएगा तो आपका कौन सा दिन आ जाएगा 2020 1 जनवरी को? बुधवार आ जाएगा। आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। अब जरा गौर कीजिए, अगर आपका अधिवर्ष है, अधिवर्ष में दो टाइप होते हैं, एक होता है सामान्य वर्ष और एक होता है शताब्दी वर्ष। दो तरीके के आते हैं अधिवर्ष में। अब यहां पे गौर कीजिए, अधिवर्ष अगर है लीप ईयर जिसको आप कहते हैं, मान लीजिए कि आपके पास है लीप ईयर, तो लीप ईयर में कितने दिन हो जाएंगे? तीन सौ छियासठ। चूंकि आप जानते हैं कि हमारी पृथ्वी सूरज का एक चक्कर जो लगाती है तीन सौ पैंसठ दिन और पांच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकेंड, लगभग तीन सौ पैंसठ दिन और छह घंटे में लगाती है। तो आप ही बताइए, एक साल में छह घंटा बढ़ेगा तो दूसरे घंटे साल में छः, तीसरे में छः, चौथे में कितने बढ़ जाएगा? यही ना बढ़ेगा। तो हर चौथे साल में 24 घंटा पुर जाता है तो एक दिन बढ़ जाता है। कौन में बढ़ता है? फरवरी में बढ़ता है। तो 365 के बदले कितना हो जाता है? तीन सौ छियासठ।
अब इसको भाग दीजिए, सात पच्चे पैंतीस, सात दूनी चौदह, तो कितना शेषफल इसका आएगा? तो शेषफल जो आएगा दो आएगा। कितना आएगा? और यही दो दिन क्या कहलाता है? ऑड डे कहलाता है, जिसको आप क्या कहते हैं? विषम दिन कहते हैं। तो आप गौर करो, ये 2020 है ना, ये जनवरी से आप 2021 में जनवरी तक जाइएगा तो ये तो फरवरी इसमें शामिल हो जाएगा। अब इसमें विषम दिन कितना हो जाएगा आप ही बताइए, विषम दिन दो होगा। जब अधिवर्ष रहता है, 2020 अधिवर्ष है ना, क्योंकि चार से भाग दीजिएगा तो चार पच्चीस बीस होगा, कट रहा है ना चार से, तो अधिवर्ष रहेगा। ज्यादा नहीं सोचिएगा, बिल्कुल आराम से सोचिए ना कि सामान्य वर्ष रहेगा तो एक जोड़ दीजिएगा एक साल में, आ, आ जब अधिवर्ष रहेगा तो उसमें कितना जोड़ दीजिएगा, दो। तो बुधवार में दो जोड़िए ना, गुरुवार और शुक्रवार, यानी यहाँ पे कौन सा दिन होगा, शुक्रवार। 2021 को 1 जनवरी 2021 को कौन सा दिन होगा, शुक्रवार होगा। एकदम बिल्कुल कंसेप्चुअल पढ़िए, कहीं समस्या की बात नहीं है। अब जरा हम इसके आगे की अब बात करते हैं। ये तो हुई कुछ पुरानी बातें, पुरानी मिलन है, पुरानी संगम है। आप लगातार वीडियो देखिए, स्किप मत कीजिए, और अगर पसंद आ रहा है तो आप इसको शेयर भी करते रहें। अब आज हम आपको पढ़ाने के लिए कैलेंडर में आए हैं, तो सबसे पहले हम लोग कैलेंडर में पढ़ेंगे क्या, यह भी तो मायने रखता है ना। आपका जो कैलेंडर है उसमें हम क्या-क्या पढ़ने वाले समझिए। सबसे पहला बात कि डेट को चेंज कर दिया जाए, डेट को चेंज कर दिया जाए, महीना और वर्ष सेम रखा जाए। जैसे अगर आपको एक एक दो हजार बीस को था कौन सा, बुधवार, और एक एक, अब यहाँ पे हम पूछ दे सत्ताईस एक दो हजार बीस को बताइए कौन सा दिन होगा। गौर कीजिएगा, देखिए केवल दिन ही ना बदला है, महीना और साल सेम है ना। ये पहला टाइप। दूसरा टाइप इसका आता है जिसमें डेट भी चेंज कर देंगे और आपका मंथ यानी महीना भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। जैसे आपका था एक जनवरी, देखिए अब क्या सर बार बार आप 2020 से काहे ले रहे हैं, मन तो है आपका, मन तो चंचल होता है। तो हम ठीक है आपकी बात को मानते हैं, हम एक एक दो हजार इक्कीस की बात कर लेते हैं, नहीं तो आप समझिए अगर एक एक दो हजार इक्कीस को शुक्रवार होगा, आपसे पूछेगा कि यहां से हम दो, देखिए अब डेट भी चेंज कर देते हैं, पंद्रह, यहाँ पे तीसरा महीना 2021 को कौन सा दिन होगा, तो पहले आपने डेट को केवल बदला और अब आपने किसको बदल दिया, डेट को भी बदल दिया, मंथ को भी। दूसरा टाइप आया। तीसरा टाइप हम लोग पढ़ेंगे, इसमें क्या होगा, तो डेट भी चेंज हो जाएगा और मंथ भी चेंज हो जाएगा और ईयर भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। यही ना होगा। आप समझो, जैसे एक एक दो हजार, हम अब उन्नीस की बात कर लेते हैं। एक एक दो हजार उन्नीस को जो दिन होगा वह कौन सा दिन होगा, तो देखिएगा वह जो दिन होगा आपका वह मंगलवार होगा। कौन सा दिन था, मान लीजिए कि मंगलवार है, तो पूछा जाए तीन पाँच दो हजार बीस को कौन सा दिन, देखिए अब दिन भी बदल गया, महीना भी बदल गया, साल भी बदल गया, तो ये तीन टाइप है। अब इसमें दो तरीके के क्वेश्चन रहेंगे हर में। एक तो है, देखिए अब ऐसे क्वेश्चन पूछेगा, मान लीजिए कि दे दिया आठ एक दो हजार बीस को था बुधवार, नहीं, और आपसे पूछ दिया कैसे, देखिए आपसे पूछ दिया पाँच एक दो हजार बीस को कौन सा दिन हुआ। देखिए ये आठ तारीख जो है पांच के बाद ना आएगा, आठ तारीख से पांच तारीख पहले ना आ जाएगा। तो जब पहले रहे तो क्या करिएगा, अब बाद देखिए बाद का पूछ रहे, एक तारीख था सत्ताईस को पूछा, यहाँ आठ तारीख था, अब पांचे तारीख को पूछ दिया। तो ये, ये क्या किया, ये तो पहले वाला ना पूछा। तो हर में ये दो तरीका हम लोग अपनाएंगे। और चौथा टाइप जो होगा सबसे इंपॉर्टेंट होगा, जिसमें आपको दिन नहीं देगा, पूछेगा बताइए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था, दो अक्टूबर, दो अक्टूबर देखिए जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर, यानी दसवां महीना, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को कौन सा दिन था जब गांधी जी जन्म लिए थे? नहीं, आ, अपना भी जन्मदिन पूछ ले, पूछेगा कि बताइए आपका जन्मदिन निकाल लेंगे हम, कौन से दिन को हुआ था, आप डेट बताइएगा। तो इतना टाइप हम लोग इस Reasoning के तहत पढ़ेंगे। तो क्या स्टार्ट करें? तो बिल्कुल तैयार हैं आप? तो आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं। Date change type one start होगा, तो रेडी रहिए, कॉपी कलम निकाल कर इसे भी नोट करना चाहते हैं स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आइए बढ़ते हैं।
अब हम आपके कैलेंडर में टाइप वाइज क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो शुरुआत आपसे ही होगी। आप केवल वीडियो देखिए, सिखाना मेरा काम है और मैं आपको सिखा कर रहूंगा, और नहीं सीखे तो फिर कहिएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं, टाइप वन से स्टार्ट करते हैं। टाइप वन देखिए, टाइप वन क्या है? यदि महीना एवं वर्ष को नहीं बदला जाए लेकिन दिन यानी दिनांक या जिसे आप तारीख कहते हैं को बदल दिया जाए, बदल दिया जाए तो कैसे बनेगा? जाए तो आइए क्वेश्चन से शुरुआत करें। मैं आपको स्टार्टिंग से बताने का प्रयास करता हूं। मान लीजिए एक जनवरी 2018 को अगर देखिए <clears throat> कोई दिन होगा नहीं, जैसे 2020 को था बुधवार ना, तो 2019 को एक दिन घट जाएगा, मंगलवार हो जाएगा। तो 2018 को कौन सा दिन? सोमवार होगा। कौन सा? तो 1 जनवरी 2018 को कौन सा दिन था? सोमवार। कह रहा है कि महीना एवं वर्ष को नहीं बदला जाए, चलिए हम नहीं बदलेंगे, साल को भी नहीं बदलेंगे, लेकिन इसको बदल दिया जाए। आप ही बताइए, अगर यहां पे 8 रहता तो कौन सा दिन होता? तो इसको बनाने का तरीका समझिए, दोनों का यही ना बदल रहा है, दोनों का अंतर निकालिए तो 8 में से एक गया कितना होगा? 7। और चूंकि 7 दिन पर दिन सेम रहता है तो 7 से भाग देते हैं, एक बार लगेगा। शेष कितना आ गया? 0। और जो आता है उसी को ना यहाँ जोड़ते हैं, तो 0 जोड़िएगा सोमवार में तो कौन सा दिन हो जाएगा? सोमवार ही होगा। क्या कोई परेशानी है? अगर है तो बताइए, कमेंट करके हमको बताइएगा कहाँ आपको परेशानी हो रही है, कहाँ आपको दिक्कतें हैं, मैं उसको समाधान करूं। तो इस स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे तो मैं आगे बताता हूं। अब समझिए क्वेश्चन, अब मान लीजिए यहाँ पे आपके पास 9 जनवरी 2018 को कौन सा दिन होगा? बस देखिए ये दोनों जब सेम रहे ना तो आपको केवल इसका अंतर निकालना है। 9 में से एक जाएगा कितना होगा? 8, और 7 से सिंपल भाग दीजिए तो क्या बार लगे, एक बार लगेगा और शेष कितना गिरेगा? एक। जो शेष गिरेगा ना वही इसमें जोड़ दीजिए। तो सोमवार में एक दिन जोड़िएगा तो कौन सा दिन आ जाएगा? मंगलवार। यानी आपको 9 जनवरी 2018 को कौन सा दिन रहा होगा? मंगलवार रहा होगा। समझ रहे हैं ना? आगे बढ़े तो आगे अब देखिए, सीख जाइएगा, आराम से पढ़िए ना, कहीं समस्या नहीं, कहीं भी दिक्कतें नहीं आएगी। मान लीजिए यहाँ पे आपको है चौबीस, पच्चीस तारीख, पच्चीस जनवरी 2018 को पूछा है। देखिए दोनों सेम है, तो इसी पर बात करेंगे। 25 में से एक जाएगा तो कितना हो जाएगा? 24। अब इसको कितना से भाग दीजिएगा? 7 से भाग दीजिए, तो 7 से सतिया इक्कीस, शेष कितना गिर गया? 3। यह जो शेष गिरा यही ना इसमें जोड़ा जाता है। तो सोमवार में 3 दिन जोड़िए, सोम मंगल बुध बृहस्पति, देखिए मंगल बुध बृहस्पति यानी बृहस्पतिवार यानी गुरुवार आ जाएगा 25 तारीख को। क्या कोई समस्या हो रही है? आराम से पढ़िए, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आगे देखिए इसी क्वेश्चन को, पानी पीते रहिएगा लगातार। पढ़ने से क्या होता है कि दिमाग के ना ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, तो उसको पानी से एक एक घुट ले लीजिए और बने रहिए चैनल पर, आराम से बैठिए, कहीं हड़बड़ाने की जरूरत नहीं। अब यहां समझिए, अगर यहाँ पे 27 जनवरी 2018 का पूछे, देखिए केवल दिन ही बदल रहा है ना, महीना और वर्ष नहीं ना बदल रहा है, तो घटाइए, 27 में से एक जाएगा कितना हो जाएगा? 26, और जो आता है उसको 7 से भाग देते हैं, दीजिए सतिया इक्कीस, कितना आ गया? 5 शेष गिरा, तो इसमें 5 जोड़ दीजिए। अब एक बात समझिए, 5 जोड़िए चाहे 2 घटाइए, एक ही बात होगा, क्योंकि सप्ताह में 7 दिन होता है ना, तब 5 और 2 7, और देखिए इधर जोड़ रहे हैं ना तो इधर घटाइए, दो ही मेथड है। पहले अगर घटाते तो इधर जोड़ते, इधर जोड़ रहे तो इधर क्या कर रहे हैं, घटाए। तो आप बताइए कि दो घटाइए, सोमवार के दो घटा के देखिए, रविवार शनिवार आ जाएगा, इधर से पांच जोड़ के देखिए, सोम है ना, मंगल बुध बृहस्पति शुक्र शनि आया ना। अब इसमें आप लोग को थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा कि क्या मैंने माइनस दो कर दिया। देखिए जब आगे का दिन निकालना हो, एक तारीख का सत्ताईस का निकालना है, बाद वाला निकालना हो ना, तो आप जोड़ते हैं, और जब यहाँ पाँच चार से ज्यादा आ जाए ना, तो देखो सात पुराना पड़ता है, तो पांच में दो पुराएंगे तो सात, तो या तो पांच आगे बढ़िए चाहे दो पीछे बढ़िए, लेकिन आगे का निकालना हो बाद वाला हमेशा पहले जोड़िएगा। समझ रहे? नहीं समझे तो एक और क्वेश्चन देखिए ना, समझ में आ जाएगा। देखिए हम यहाँ पे कर देते हैं अट्ठाईस तारीख। अब अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार अठारह को पूछा जा रहा है ना, अट्ठाईस में से एक जाएगा कितना हो जाएगा सत्ताईस, घटा दीजिए ना, अट्ठाईस में से एक गया सत्ताईस, भाग दीजिए इसको सात से, सतिया इक्कीस, छः शेष गिरा, गिरेगा कि नहीं गिरेगा? अब या तो छह जोड़िए और सात पुराने के लिए क्या करना होगा, एक, अब बाद वाला पूछा है तो या तो छह जोड़िए या एक घटाइए। सोमवार में से एक घटा दीजिएगा तो रविवार होगा, और सोमवार में छह जोड़िएगा तो मंगल बुध गुरुवार शुक्रवार शनिवार और रविवार, छह जोड़िएगा तो रविवार। तो देखिए रविवार आया, तो क्यों ना हम या तो पहले जोड़ है तो उधर घटाओ कीजिए, लेकिन सात ही पुराइएगा, छः एक सात, चार रहता तो तीन उधर करते, चार तीन सात, दो रहता तो पांच करते, तो ध्यान रखिएगा इस चीज को। देखिए अभी तक आपने यह सीखा कि अगर समय आगे का निकालना हो बाद वाला तो कैसे निकाले। अब हम इसमें आपको यह चीज सिखाए कि अगर आपको पहले का निकालना हो तो आप कैसे निकालेगा, माने ये तो बाद वाला ना आप निकालें। अब हम सिखाते हैं कि पहले का दिन कैसे निकाले। अब यहाँ पे गौर कीजिए, आपको निकालना रहता अगर यहाँ पे पंद्रह जनवरी दो हजार अठारह को कौन सा दिन होगा। अब तुम ही बताओ, अट्ठाईस तारीख बाद में आएगा कि पंद्रह तारीख जनवरी में बाद में आएगा? तो पहले आएगा पंद्रह तब ना अट्ठाईस आएगा। बनाने का तरीका बिल्कुल सेम है। आप दी देखिए महीना और साल जब सेम रहे, अब अट्ठाईस में से पंद्रह घटाइए, बाद का पूछे चाहे पहले, कोई फर्क नहीं, तो कितना आ गया तेरह। और सात दिन पर रिपीट होता है दोबारा वही दिन, सोमवार तो सात दिन बाद फिर वही सोमवार। अब सात से भाग दीजिएगा, छह शेष गिरेगा।
तो यहाँ गौर कीजिए, अब ये पूछ रहा है कब, पहले वाला ना पूछ रहा है, 28 तो बाद वाला, बाद वाला दिया हुआ है, अब पहले वाला जब पूछ रहा है तो आप घटाइएगा, तो इसमें से 6 घटा दीजिए। देखिए पहले वाला पूछा है, इन्हें 15 के ना पूछा, और 7 पुराने के लिए 1, तो इधर घटाओ है तो इधर जोड़। आपको ये घटाए क्यों पहले, इसलिए घटाया कि पहले वाला पूछ रहा है, बाद वाला पूछता है तो जोड़ते हैं, अब पहले वाला पूछेगा तो घटाइएगा। तो देखिए हम घटा दिए, तो एक जोड़ ना दीजिए, रविवार के बाद एक जोड़िएगा तो कौन सा दिन आ जाएगा, सोमवार आ जाएगा। नहीं, इस पर एक और क्वेश्चन देखिए ताकि क्लियर हो जाएगा। मान लीजिए कि आपको यहाँ पे पूछता 14 जनवरी 2018 में कौन सा दिन था, फिर वही तरीका 28 में से 14 घटाइएगा कितना आएगा, 14, और 14 को 7 से भाग दीजिएगा तो 2 बार, शेष कितना आएगा 0, तो 0 घटाइए क्या कोई फर्क पड़ेगा, तो रविवार होगा नहीं। आगे देखिएगा, अब इसी को हम यहाँ पे कर देते हैं 11 कर देते हैं, 11 जनवरी 2018 को घटाइए, 28 में से 11 गया कितना होगा 17, और 17 को 7 से भाग दीजिएगा तो 7 दूनी 14, और शेष कितना गिरेगा 3। अब पूछ रहा है पहले वाला ना, 28 तारीख को दिया है, अब पूछ रहा है 11 को पहले वाला, तो पहले वाले में घटा दीजिए 3 दिन, और चाहे आप 7 पुराने के लिए 4 तो जोड़ दीजिए, पहले घटाओ तो बाद में जोड़ का चिन्ह होता है। देखिए रविवार के 4 दिन, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, तो कौन हो जाएगा, गुरुवार हो जाएगा। फिर से गिनना लीजिए 4 दिन, चाहे 3 दिन पहले आना चाहिए, रविवार के 3 दिन पहले, रविवार से पहले कौन हो जाएगा, शनिवार, शुक्रवार और गुरुवार। चाहे 4 दिन आगे बढ़िए चाहे 3 दिन पहले आइए, दोनों एक ही होगा। तो मैं अब आशा करता हूं कि आपको यह टाइप समझ में आ गया, बिल्कुल कहीं समस्या नहीं होगी, है ना। तो मैं अब आगे बढ़ूं, आपकी मर्जी होगी तभी ना बढ़ेंगे। तो आगे देखते हैं, एकदम लगे रहिए। अब हम टाइप 2 की बात करते हैं। देखिए टाइप 2 में, टाइप 2 कहता है कि यदि दिन यानी दिनांक या तारीख, दिन कहिए, दिनांक कहिए, तारीख कहिए, दिन, दिनांक या तारीख और महीना बदल दिया जाए, लेकिन वर्ष नहीं बदला जाए, यानी वही रखा जाए, तब हम लोग कैसे बनाएं? तो क्या करिएगा, तो एक बार फिर से आ जाइए पीछे बैक में। एक जनवरी, इसके देखिए ये टाइप पढ़ने से पहले एक चीज समझिए, आपको पूरा महीना याद होना चाहिए क्या कितने दिन होते हैं। जैसे देखिए बारह महीना होता है ना, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, नहीं मई हो गया। मई के बाद आपको पता है कौन सा होता है, जून होती है। तो मई के बाद जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, यही ना होता। देखिए जनवरी में कितने दिन होते हैं, इकतीस। अब फरवरी अगर सामान्य वर्ष होगा तो अट्ठाईस, अधि वर्ष या लीप ईयर होगा तो उनतीस दिन, हर चार साल पर एक दिन बढ़ेगा। मार्च इकतीस दिन, अप्रैल तीस दिन, मई इकतीस दिन, जून तीस दिन, जुलाई इकतीस दिन, अगस्त इकतीस दिन, सितंबर तीस दिन, अक्टूबर इकतीस दिन, नवंबर तीस दिन और दिसंबर इकतीस दिन। आ, याद नहीं रहेगा तो इसका तरीका भी है, ये पुरन का जब बच्चे थे तो आप लोग करते थे ना, ये मुठिया वाला, ये मुठिया वाला, इससे वाला, वही करिए। देखिए ये जो उठल दिख रहा है, ये जो उठल वाला दिख रहा है, उठल दिख रहा है, देखिए उठल जो है ना, ये जो उठल है, देखिए देखिए ये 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 इकतीस हुआ, ये बगल में जो होता है ना ये गड्ढा वाला, ये गड्ढा ये होता है तीस वाला, चाहे अट्ठाईस उनतीस वाला फरवरी में। तो गिनिए आराम से, उठल वाला ये हो गया जनवरी इकतीस, ये फरवरी अट्ठाईस उनतीस, मार्च इकतीस, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, आप फिर देखिए फिर अगस्तवा यहीं आएगा, जुलाई भी खड़ा वाला है, देख रहे हैं इकतीस, आ एहो इकतीस, तो जुलाई अगस्त, फिर सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, ये उठल वाला इकतीस। तो ऐसे भी कर लीजिएगा। अब यहाँ पे एक बात और समझ जाइए, कि हमको 31 नहीं लिखना है पूरा, हमको विषम दिन लिखना है। और सात दिन पर तो दिन रिपीट होता है, तो सात से भाग देकर देखने लीजिए, इकतीस में भाग दीजिएगा तो सात चक अट्ठाईस, नहीं तो तीन शेष गिरा, यही ना ऑड डे होता है। तो जनवरी में कितने विषम दिन होंगे? ऑड डे जो होंगे वह जनवरी में कितने हो जाएंगे? तीन दिन हो जाएंगे। अब इसमें देखिए, अगर सामान रहेगा तो सात चक अट्ठाईस जीरो, अगर उनतीस रहेगा तो सात चक अट्ठाईस एक, मार्च रहेगा तो तीन, इकतीस में तीन आ तीस में दो, इकतीस में तीन तीस में दो, इकतीस में तीन इकतीस में तीन आ तीस में दो, इकतीस में तीन आ तीस में दो, इकतीस में तीन। तो यही आप केवल लिखिएगा, अब उतना लिखने की जरूरत नहीं है, नहीं। यानी जब इकतीस रहेगा तो तीन लिखेगा, और जब आपका तीस रहेगा तो दो लिखेगा, अट्ठाईस रहेगा तो जीरो और उनतीस रहेगा तो एक। अब इसी कॉन्सेप्ट पर हम लोग इसको पूरा पढ़ेंगे, तो चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए, तो इसे भी आप समझ गए होंगे। अब देखिए, यदि दिन, दिनांक, तारीख और महीना बदल दिया जाए, अब तनी बात करिए, एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस की बात करें, दिन था मंगलवार। अब दोनों बदलते हैं, यहां पे है पांच, यहां पे है दो और यहां पे है दो हजार। साल को मत बदलिएगा और इसको निकालना है। अब कैसे निकालेगा, गौर करिए। एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस को है मंगलवार, अब पांच फरवरी दो हज़ार उन्नीस को पूछा जा रहा है। देख रहे हैं, दिन पांच बदल गया, एक था वहां दो हो गया, बदलना क्या? अब कैसे बनाइएगा? कुछ नहीं है, वही है सब। आप ही बताइए, इतना जनवरी का महीना है, इकतीसवा महीना है, और इकतीस दिन जब है, क्या दिन है? इकतीस। आ एक जनवरी को तो आपने यहाँ पे काउंट कर लिया, तो इकतीस में से एक चला जाएगा तो क्या दिन बचा? तीस दिन। तीस दिन अगर इसमें और जोड़ दीजिएगा तो ये जनवरी खत्म हो जाएगा। अरे भाई, जनवरी में इकतीस दिन होता है ना, आ, एक तारीख को आपने मंगलवार बता दिया तो कल ही से ना फिर गिनेगा दूसरा दिन से। आज जनवरी में होता है इकतीस दिन, हमको जनवरी खत्म करना है तभी तो फरवरी में जाएंगे ना। तो जनवरी में इकतीस दिन होता है, एक दिन चला गया तो तीसरे दिन ना बचा।
अब तो जनवरी खत्म, अब फरवरी में तो आपको बता ही दिया है, कितना दिन बता दिया है, पांच दिन ना बताया, क्या दिन है, पांच दिन। तो जोड़िएगा तो कै दिन आ जाएगा, तीस आ पाँच पैंतीस दिन आ जाएगा। तीस दिन जनवरी का और पांच दिन ही फरवरी का, तो पैंतीस दिन आया। और जो दिन आता उसी को ना आप सात से भाग देते हैं, तो सात पचे कितना हो जाएगा, पैंतीस। शेष कितना आ जाएगा, शून्य आएगा। और जब शेष शून्य आएगा तो मंगलवार में शून्य को जोड़िए, चाहे शून्य को आप घटाइए, कोई फर्क पड़ेगा क्या? दिन में कोई फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। तो मंगल का मंगल रहेगा कि नहीं रहेगा, बोलिए? तो मंगल था, अब मंगल ही रहेगा, इसमें कोई चेंजिंग की संभावना क्या बन रही है आपको? बिल्कुल नहीं बन रही है। नहीं तो आप ऐसे बना सकता है, नहीं अभी बना सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना है। तो ऐसे ही आप क्या करेंगे, बनाते रहेंगे। हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह, हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह, सिर्फ एक बार मुलाकात का मौका दे दे, हम तेरे शहर में आए हैं मुसाफिर की तरह। तो मैं भी आपसे हाथ जोड़कर विनती करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जितना ज़्यादा करेंगे, अरे आप लोग तो चाहे तो किसी को भगवान बना दे और चाहे तो मिट्टी का धूल। तो आपसे मैं गुजारिश करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। नहीं तो अभी हम तत्काल आपके सामने एक और क्वेश्चन पेश कर रहे हैं और आपका गुजारिश है और आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखें, नहीं तो फिर कंसेप्ट नहीं समझ में आएगा कहीं भी। मैं आपको चाहता हूं कि पूरा Reasoning देखते देखते सिखाऊं, कहीं भी मेहनत नहीं, एक बार वीडियो देखिए आपको सब समझ में आ जाए। अब थोड़ा सा गौर कीजिए, अगला क्वेश्चन मैं आपके सामने लेकर आया हूं। अगर यहां पे हमें 18 अप्रैल 2019 को कौन सा दिन था हमें पता करना है, तो कैसे पता करेंगे? देखिए सिंपल सा, अब बात करिए, पहले कौन है, जनवरी आया है, फिर उसके बाद कौन आएगा, फरवरी, उसके बाद कौन आएगा, मार्च, और कहां तक चलना है, चौथा महीना यानी अप्रैल तक आपको जाना है बाबू, समझ रहे हैं ना।
आज जनवरी में एक दिन तो खत्म है, आज जनवरी में होता है कितना दिन? इकतीस दिन। तो इकतीस दिन में से एक दिन ही चला ही गया, तो बचा कितना दिन? तीस दिन। और सात से भाग दीजिएगा तो सात चक अट्ठाईस, और शेष कितना बच जाएगा? दो बचेगा कि नहीं बचेगा बोलिए? क्योंकि सात दिन पर तो दिन रिपीट होता है, तो आपको दो ही दिन ना बचेगा। सात चक अट्ठाईस आ दो, तो दो दिन और डे आया, हमको और डे से ना काम है। आप फरवरी देखिए, ये दो हजार उन्नीस है बाबू, ये चार से भाग लगेगा, दो गो में लगा के देखिए ना, चार चक्का सोलह, तीन से नहीं है, ये लीप ईयर नहीं है, अधिवर्ष नहीं है। इसका मतलब है कि एक जो फरवरी होगा वह अट्ठाईस दिन का ही होगा। अट्ठाईस दिन है, सात से भाग दीजिएगा तो सात चक अट्ठाईस, तो कितना शेष गिरेगा? शून्य गिरेगा। गिरेगा कि नहीं बोलिए? अब मार्च में कितने दिन होते हैं? इकतीस, और सात चक अट्ठाईस, तीन दिन शेष गिर जाएगा। अप्रैल में देखिए, अप्रैल में तीस दिन लिखकर गलती मत कर दीजिएगा, क्योंकि अप्रैल देखिए अठारह अप्रैल तक ना बात कर रहा है, तो अठारह दिन आप जाइएगा अप्रैल में, नहीं तो अठारह दिन जाइएगा तो यहाँ अठारह, क्योंकि अठारह अप्रैल है, ऐसा ना से एकदम आंख मूंद के तीस मार ले है, और समझिए कि हो गया ना होगा, अठारह दिन लाना है भाई। तो सात दूनी चौदह और चार दिन शेष गिरा। आ देखिए ये कटकटिया मेथड लगाइएगा तभी बनेगा। सात दिन पर दिनवा रिपीट होता है ना, तो देखिए चार आ तीन सात तो गया, अब बचा कितना आप ही बताइए, दो दिन न बचा, और डे कितना बचा? दो दिन, विषम दिन। तो बस इसमें दो जोड़ना दीजिए, तो मंगलवार में दो जोड़िएगा तो बुध और गुरुवार, तो कौन सा आंसर हो जाएगा? गुरुवार। तो जब आपको दिन चेंज रहे, महीना भी चेंज रहे, तब भी आप बना सकते कि नहीं बना सकते? बोलिए ना, बन जाएगा ना। तो और हम और थोड़ा सा इसको और डीप करके आपको सिखाने का प्रयास करते हैं। अब क्वेश्चन देखिए अगला, आपके पास है क्वेश्चन। मान लीजिए कि यहाँ पे आपको दे दिया है सत्रह, अब यहाँ पे हम बढ़ा दिए महीना, देखिए आठवां महीना लगा दिया। आठवां महीना जानते हैं ना, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, आठवां महीना अगस्त होगा। आपको कहेगा सत्रह अगस्त दो हज़ार उन्नीस को कौन सा दिन होगा? अरे भाई बा वो है लेखा ना बनेगा, जैसे पिछला बनाया ना बिल्कुल सेम है, खाली जनवरी से लेकर दिसंबर तक याद रखिएगा सब बन जाएगा। देखिए अब यहाँ देखिए दिन बदला है, देखिए महीनों बदला हुआ है, इस साले ना खाली अंतर, देखिए इस साले ना है जैसे के तैसे पड़ल है, तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए बनाने का तरीका, अब इसमें कौन कौन महीना है आप लिख लीजिए आराम से, जनवरी, फरवरी, मार्च, जाना कहाँ है देख लीजिएगा, मंजिल यहाँ है आपका आठवां महीना मार्च, उसके बाद कौन आएगा? अप्रैल, और तब मई, और मई के बाद जून, और जून के बाद जुलाई। और याद रखिएगा कहाँ तक जाना है, अगस्त तक जाना है, आगे मत बढ़ जाइएगा। तो अब जनवरी में कितना दिन होता है, कहिएगा 31 दिन। आई पूरा 31 शामिल है, देखिए तो यहाँ एक दिन तो जनवरी का खत्म है, एक एक दो हजार उन्नीस, एक जनवरी 2019 को तो मंगलवार आपको लिखा ही है, तो 31 दिन में से एगो हटिए गया, 31 दिन में से एक हटा लीजिएगा तो तीसरे दिन न बचेगा। तो जनवरी में देखिए अभी जनवरी खत्म हो गया, तीसरे दिन न बचा। आ, फरवरी देखिए यह 2019, अब 2019 को 4 से भाग दीजिएगा। 4 से भाग देने का मेथड क्या है कि अंत वाला दुगो को 4 से भाग दीजिए तो 4 चक 16 नहीं कटेगा, इसका मतलब ये लीप ईयर नहीं है, अधिवर्ष नहीं है। तो इसमें कितने दिन होंगे, 28 दिन होंगे। अब मार्च होता है एक तीसा, अप्रैल होता है तीसा, मई होता है एक तीसा, जून होता है एक तीसा, नहीं जून तीसा होता है, और जुलाई एक तीसा। आंख मूंदते यहाँ फिर 31 मत कर दीजिएगा अगस्त में, तो फिर गड़बड़ा जाएगा, क्योंकि अगस्त में आपको कहाँ तक जाना है ये भी देखिए, 17 अगस्त, 31 मत लिखिए, यहाँ पे कितना लिखेगा 17। आपको पढ़ाए हैं कि मान लीजिए एक तारीख को है बुधवार, एक तारीख को है बुधवार, आप फिर इसमें 7 जोड़िएगा ना तो 8 तारीख को भी बुध होगा, फिर 7 जोड़िएगा ना तो 15 तारीख को भी बुध होगा, फिर 7 जोड़िएगा ना 22 तारीख को भी क्या होगा, बुध होगा। यानी 7 दिन पर दिन वही रहता है। इसका मतलब है कि 7-7 दिन को हटा दीजिए, तो अब 7 से भाग दीजिए, 7 चक अट्ठाईस, कितना शेष गिरा 2, 7 चक अट्ठाईस 0 शेष गिरा, 7 चक अट्ठाईस 3 शेष गिरा, 7 चक अट्ठाईस 2 शेष गिरा, 7 चक अट्ठाईस 3 शेष गिरा, 7 चक अट्ठाईस 2 शेष गिरा, 7 चक अट्ठाईस 3 शेष गिरा, और 7 दूनी 14 3 शेष गिरा। यही है ना, क्योंकि हमको जो जरूरत है विषम दिन से जरूरत होता है, क्योंकि ये आप सबको जोड़िएगा तब भी फिर 7 से भाग दीजिएगा तो लफड़ा में पड़ जाइएगा। अब कटकटिया मेथड लगाना है आपको, कटकटिया समझते हैं ना, मतलब 7 दिन पर दिनमा सेम रहता है, एकदम वही का वही। एक तारीख के सोमवार तो फिर आठों के सोमवार, पंद्रहों के सोमवार, तो कटकटिया मेथड लगाइए, 7 पूरेगा वहां काटिए, देखिए 2 आ 3 5 आ 2 7 कट गया, और देखिए कटेगा नहीं कटेगा, अब जोड़ लीजिए 3 आ 2 5 आ 3 8 आ 3 11, यही विषम दिन आया, 11 दिन आया ना। हमको हर हाल में 7 से छोटा करना है, तो 7 से भाग दीजिएगा तो एक बार, यानी कितना 4 दिन विषम आया, यही ना 4 दिन आया। अब जो आया उसको इसमें जोड़ दीजिए, मंगल में 4 जोड़ दीजिए, तो मंगल में 4 जोड़िएगा तो देखिए बुधवार, बृहस्पति यानी गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार ना, बुधवार, यहाँ बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, तो चार दिन जोड़िएगा तो कौन सा दिन आ जाएगा? शनिवार आ जाएगा। नहीं तो 17 अगस्त 2019 को कौन सा दिन हो जाएगा? शनिवार। तो बिल्कुल आसान है, ऐसे ही लगातार पढ़िए, स्किप वीडियो मत कीजिएगा, नहीं तो फिर आपका कंसेप्ट खराब हो जाएगा। पूरा वीडियो देखिए लाइन बाय लाइन, और जब लगे ना कि अच्छा है वीडियो तब आप इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर नए व्यूअर्स हैं तब, और शेयर तो करते रहिए, क्योंकि आप ही लोग तो हैं सब कुछ, हम आप ही के लिए तो पढ़ा रहे हैं, इसलिए पढ़ते रहिए और लगातार। Reasoning का स्टार न बना दिए तो फिर कहिएगा, पहले पढ़िए तब। ये आपका दूसरा वीडियो चल रहा है अभी, पहला वीडियो देख लीजिएगा, एकदम बेसिक समझाए हैं उसमें। अब गौर कीजिए और थोड़ा सा आपका मन होगा सर एक और तनी दिखाइए, तो अब दिसंबर तक लेकर दिखाइए, देखते हैं। तो हम भी लेकर, हम भी कम नहीं, हम जिद आए हैं आपके तरफ, देखते हैं। हम तीन तारीख लेते हैं और यहाँ पे हम दिसंबर महीना ले लेते हैं और 2019। देखिए अब इसको कैसे बनाइएगा। अब देखिए साल में तो कोई चेंजिंग है नहीं, जो बदल रहा है सो कौन में, दिन में या महीना में बदल रहा है। लेकिन अब देखिए आपको जो महीना है ना वो पूरा महीना लिखेगा। यहाँ है जनवरी से स्टार्ट हुआ है, अब बारहवा यानी दिसंबर तक गया है, तो आप जनवरी से बढ़ते चलिए और दिसंबर तक जाइएगा, तो जनवरी, फरवरी, मार्च, और यहाँ पे आ गया कौन सा, अप्रैल, उसके बाद कौन आ गया, मई, जून, और यहाँ पे जुलाई, और यहाँ पे अगस्त, और अगस्त के बाद कौन होता है, सितंबर, सितंबर के बाद कौन होता है, अक्टूबर, और अक्टूबर के बाद कौन होता है, अक्टूबर के बाद होता है नवंबर, और लास्ट में होता है दिसंबर। यही है ना। अब तनी गौर कीजिए, अब हम यहां से बातें करते हैं तनका। अब देखिए, अब जनवरी की बात करें तो जनवरी में तो इकतीस दिन होता है भाई, वाह बिल्कुल होता है ना। एक आ, आ, उसमें से एक तारीख को तो मंगलवार आपको दे ही दिया, दिया कि ना दिया बोलो। जब एक तारीख दे दिया तो इस जनवरी में इकतीस दिन में से एक दिन हटिए गया तो कितना दिन बचा, तीसरे दिन ना बचा। अब फरवरी में इतना है, देखिए चार से भाग नहीं लगा तो ये लीप ईयर है नहीं, अधिवर्ष नहीं है, तो इसका मतलब है कि अट्ठाईस दिन होगा। अब मार्च में इकतीस दिन, अप्रैल में तीस दिन, मई में इकतीस दिन, जून में तीस दिन, जुलाई में इकतीस, अगस्त में इकतीस है ना, अगस्त, और सितंबर में तीस, और अक्टूबर में इकतीस, नवंबर में फिर तीस, और दिसंबर में इकतीस। हमको पूरा दिन से तो काम है नहीं, हमको तो विषम दिन चाहिए और डे चाहिए।
सात दिन पर तो दिन रिपीट होता है, तो सात से भाग दीजिए तो सात चक अट्ठाईस दो होगा, सात चक अट्ठाईस शून्य होगा, सात चक अट्ठाईस शेष लिख रहे हैं, शेष समझ रहे हैं ना। जैसे इकतीस है ना, सात से भाग दिए तो सात चक्का कितना हुआ अट्ठाईस, आ, तीन बचा ना, यही हम शेष लिख रहे हैं। तो इकतीस का कितना तीन, सात चक अट्ठाईस दो, सात चक अट्ठाईस तीन, सात चक अट्ठाईस दो शेष, सात चक अट्ठाईस तीन शेष, सात चक अट्ठाईस तीन शेष, सात चक अट्ठाईस दो शेष, सात चक अट्ठाईस तीन शेष, और सात चक अट्ठाईस दो शेष, सात चक अट्ठाईस तीन शेष, यही ना आया। अब लगाइए कटकटिया मेथड, काटिए, सात पूरे गांव छोड़ दीजिएगा, तीन आदू पांच आदू सात होगा कि नहीं होगा बोलिए। ये देखिए तीन आदू पांच आदू सात हो गया। अब सब जोड़ दीजिए बचा सो, देखिए कितना और, और कटेगा क्या, नहीं कटेगा। अब जोड़िए दो दो आ तीन पाँच आ तीन आठ आ तीन ग्यारह आ ग्यारह आ तीन कितना होता है, ग्यारह तीन चौदह, फिर से जोड़ना दीजिए, दो नहीं दो हो गया, उसके बाद यहाँ पे तीन पाँच आ तीन आठ आ तीन ग्यारह, ग्यारह आ तीन कितना होता है चौदह। जोड़ते रहिए ना, जय बार मन करे जोड़िए ना, आपके बोर्डे पर है। दो कट्टल वाला छोड़िएगा, दो आ तीन पाँच आ तीन आठ आ तीन ग्यारह, ग्यारह होगा, आ तीन कितना हुआ चौदह, यानी चौदह आएगा। और जो आया उसको फिर सात से भाग दीजिए तो सात दूनी चौदह, शेष कितना आ गया जीरो आ गया। कितना शेष आ गया जीरो। इसका मतलब है कि आपको ये कौन सा दिन आ जाएगा, मंगलवार ही आएगा। कौन सा दिन आएगा? लेकिन भाई बड़का गलती कर दिया, आपको पता नहीं ना चला। ये बारहवा महीना में आपने तीस दिन लेना लिया, यहाँ पे इकतीस दिन, और जाना था कह तीने तारीख तक ना। ऐसे ही गलती होती है, सावधान रहिए। तीने तक जाना था, यहाँ तीने तक जाइए, ये तो भगवान का शुक्र है कि कोई दिक्कत ना हुआ, वही आ गया। नहीं समझ रहे हैं ना, कोई फर्क नहीं पड़ा, क्या है कि तीने, तीने तक लेना था, शेष वो तीन ही गिरा, ये तो संजोग है नहीं तो मंगलवार हो। तो आपको अगर किसी भी प्रकार का चेंजिंग अगर देगा तो आप निकाल लेंगे कि नहीं निकालेंगे, बोलिए। अब हम आपको सिखाते हैं अब उल्टा निकालने का तरीका। अगर दे दे आगे का, अभी तो निकाल रहे थे ना, अब हम तनी पीछे वाला देखते हैं निकाल के। देखिए अब, अब ऐसे देखिए, आठ जनवरी दो हज़ार उन्नीस को है मंगलवार, है ना, मंगलवार। आ, आ, आपसे पूछा है, देखिए पूछा है पाँच, नहीं पाँच, अच्छा हम जनवरी वाला पहले निकाल के देखते हैं, ये तो बिल्कुल इजी है, तो सीधा निकाल लेते थे ना। आठ में से पाँच गया तो तीन हुआ, आठ में से पाँच गया कितना हो गया, आठ में से पाँच गया तीन। आज चूंकि देखिए पहले वाला पूछ रहा है तो पहले वाला में तो घटाते हैं ना, तो तीन घटा लीजिए, नहीं तो घटाइएगा, मंगल में से तीन घटाइए ना, तो सोमवार और सोमवार, रविवार और शनिवार, तो ये कौन दिन हो जाएगा, शनिवार ना हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हम आप दोनों बदल के भी तो बना सकते हैं ना इसको, आप महीना को और इसको भी चेंज कर, कुछ नहीं वही से ही बनाइएगा, खाली बस इतने अंतर करना है ना कि जब पीछे वाला पूछे ना तो उसमें से आप घटाइए। क्या समझ में आया? तो आज हम लोगों ने दो टाइप पढ़ा, बहुत इंपॉर्टेंट टाइप था, और अब जो हम लोग पढ़ेंगे ना अगले क्लास में, उसमें हम सब कुछ चेंज कर देंगे। महीना भी चेंज रहेगा आपका, क्या कहते हैं वो दिन भी चेंज रहेगा, अब वर्ष भी चेंज रहेगा, तब कैसे बनाइएगा। देखिए अगर तीन जनवरी शुक्रवार है, तीन जनवरी कौन सा दिन है, शुक्रवार, अठारह जनवरी कौन सा दिन होगा पूछा, तो आप ही बताइए, तीन जनवरी से अठारह जनवरी तक जाइएगा, यानी अठारह में से तीन दिन हटाइएगा तो कितना दिन बचेगा, पंद्रह। आपको पता है कि सात दिन पर वही दिन आता है, तो सात से भाग दे देंगे, पंद्रह में सात से भाग देंगे तो सात दूनी चौदह, कितना शेष गिरा, एक न गिरा। तो जब तीन जनवरी को शुक्रवार था तो एक दिन बढ़ा, बढ़ाइएगा तो कौन सा दिन आ जाएगा, शनिवार। हाँ एक बात, अगर आपको आगे जाना हो ना आगे, तो आप जोड़िएगा, अब पीछे आना हो तो घटाइएगा, बस इतने दिमाग रखिए, समझ रहे हैं ना। यानी जब तीन जनवरी को शुक्रवार है तो अठारह जनवरी को कौन सा दिन होगा, तो देख रहे हैं ना, तीन से अठारह गए, पंद्रह दिन गए ना, और सात दिन पर रिपीट होता, सात से भाग दिए तो कितना शेष आया, एक शेष आया, और वही एक शेष अगर इसमें जोड़ दीजिएगा तो दिन आ जाएगा। यानी कौन सा दिन आएगा, शनिवार। अठारह को कौन सा दिन होगा, शनिवार। और फिर सात जोड़िएगा तो क्या दिन आएगा, पच्चीस जनवरी को अगर पूछे तब भी शनिवार, पच्चीस में नहीं, फिर सात जोड़ दीजिएगा तो जो आगे आएगा वह भी शनिवार होगा। समझे कि नहीं समझे? तो आप इसी तरीके से क्वेश्चन को बनाइए और अभ्यास भी करिए। देखिएगा छह मार्च शुक्रवार तो अट्ठाईस मार्च कौन सा दिन होगा?
सॉरी, क्वेश्चन है कि 6 मार्च अगर शुक्रवार, 6 मार्च शुक्रवार, तो 28 मार्च कौन सा दिन होगा? तो देखिए सिंपल सा बनाइए ना, 28 है उसमें से 6 घटाइएगा तो कितना आ जाएगा? 22। और 7 दिन पर वही दिन रिपीट होता है तो 7 से भाग दीजिएगा तो सतिया इक्कीस, एक दिन आया एक्स्ट्रा, तो बस एक दिन शुक्रवार में जोड़ दीजिए तो कौन सा दिन आ गया? शनिवार। यानी 28 मार्च को कौन सा दिन होगा? शनिवार। समझ रहे हैं ना? आगे पूछ रहा है तो एक जोड़िए, आप पीछे आना पड़े तो एक घटा देते नहीं, तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। ठीक है। प्यार हमारा अमर रहेगा, याद करेगा जहां, तू मुमताज है मेरे ख्वाबों की, मैं तेरा शाह जहां। ओ ओ चेहरा कमल है, बात गजल है, खुशबू जैसी तू चंचल है, तेरा बदन है संगे मरमर, तू एक जिंदा ताजमहल है, उतरी है तू आसमां से, तुझसा जमी पे नहीं। ओ आ, ओ आ, प्यार हमारा अमर रहेगा, याद करेगा जहां। जी, आपको भी मैं उसी तरीके से पढ़ाऊंगा ताकि आपको याद रहे। नहीं तो अभी आप वीडियो को देखें लगातार, पूरे कंसेप्ट को क्लियर करता हूं और जब अच्छा लगे तो लाइक शेयर भी करते रहिए। तो आइए देखते हैं अगला कंसेप्ट। अब सवाल उठता है कि अगर महीना बदल दिया जाए, जैसे मार्च का दे दे, आप पूछे अगर अप्रैल या मई का, तब क्या करे? तब तो दिमाग ठनक गया। नहीं भाई बात, पूरा का पूरा पढ़िए, सब आसान है, केवल पढ़िए तो आप। जैसे अगर आपको इस तरीके से दें, दिया है, जैसे दिया कि तीन मार्च अगर रविवार है, तीन मार्च रविवार है, तो बताइए सात अप्रैल को कौन सा दिन होगा? देखिए डरने की बात नहीं है, आप तो जानते हैं कि मार्च में होता है इकतीस दिन, नहीं तो इकतीस दिन मार्च में होता है, और तीन मार्च को तो रविवार दे दिया, तो इकतीस में से तीन बचा, तो मार्च में कितना बचा? अट्ठाईस दिन। और अप्रैल में जाना है कितना दिन तक? सात दिन तक, तो टोटल कितना दिन आया? पैंतीस। और सात दिन पर दिन रिपीट होता है, इसलिए सात से भाग दे दीजिए, तो सात पचे पैंतीस, ये जीरो आया। अप्रैल में जी सॉरी और रविवार में जीरो जोड़िएगा तब भी कौन सा दिन आएगा? रविवार, यानी सात अप्रैल को कौन सा दिन होगा? तो सात अप्रैल को रविवार होगा, नहीं। और अब कहें सर अगर दो तीन महीना बढ़ जाए तब हम क्या करेंगे? तो उसका भी इलाज है, वीडियो देखिए। देखिए जैसे अगर आपको दे दे कि चार मार्च अगर मान लीजिए सोमवार है, चार मार्च कौन सा दिन है? सोमवार है। अगर आपको पूछ दे कि सात अक्टूबर को कौन सा दिन होगा बताइए, तो कैसे बनाइएगा? मार्च से शुरू किए ना, तो मार्च से आप लगिए, मार्च है, अप्रैल है, उसके बाद कौन आएगा? मई है, जून है, उसके बाद कौन है? जुलाई है, उसके बाद कौन है? अगस्त है, उसके बाद सितंबर है, उसके बाद अक्टूबर है, उसके बाद अक्टूबरे तक न जाना है तो अक्टूबर तक ही जाइएगा। अब मार्च में देखिए इकतीस दिन का मार्च होता है और चार मार्च खत्म है, तो कितना बचा? इकतीस में से चार घटाइएगा तो सत्ताईस दिन बचेगा। और अप्रैल होता है तीसरा महीना, होता है कि नहीं होता है? अब मई होता है फिर इकतीसा, जून होता है तीसा, जुलाई होता है इकतीसा, अगस्त जो होता है इकतीसा, सितंबर तीसा, अक्टूबर में अब इकतीस मत लिख दीजिएगा ना तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। एक अक्टूबर में आपको साते तक जाना है तो साते तक जाइए, लेकिन हमें तो विषम दिन से जरूरत है, क्योंकि सात दिन पर तो दिन होता है रिपीट दोबारा, सोमवार तो सोमवार, तो सात से भाग दीजिए, सतिया इक्कीस तो छह शेष बचा, सात चक अट्ठाईस दो शेष बीरा, सात चक अट्ठाईस तीन बीरा, सात चक अट्ठाईस दो, सात चक अट्ठाईस तीन, सात चक अट्ठाईस तीन, सात चक अट्ठाईस दो, और सात को सात से भाग दीजिएगा। सुन अब लगाइए कटकटिया मेथड ना, सात पूरा आएगा तो सेम आता है, सात हटाइए। अब देखिए तीन आदू पाँच आदू सात कट गया, अब खाए कहूँ नहीं। अब जोड़ लीजिए सबको, देखिए छः आ दो आठ आ तीन ग्यारह आ तीन चौदह, कितना आ गया? चौदह। आ चौदह को सात से भाग दीजिएगा तो सात दूनी चौदह, शेष आ गया शून्य। और जब कोई भी दिन में शून्य जोड़िएगा तो वही तो दिन आएगा, यानी सात अक्टूबर को कौन सा दिन होगा? सोमवार। कहेगा सर आ कहीं दिन बदल जाता तब, यहाँ विषम संख्या अगर दो आता तो सोमवार में दो जोड़ देते, तीन आता तो तीन जोड़ते, यहाँ पे तो शून्य आ गया तो शून्य जोड़ दी। एक और क्वेश्चन आप देख लीजिए, ध्यान से देखिए, ध्यान से गौर से देखिए, पढ़ते रहिए, सब कुछ हो जाएगा। हड़बड़ाने से कुछ मिलता नहीं है, एकदम कंसस होके पढ़ाई करिए, सिखा के तो मैं रहूंगा। एक क्वेश्चन देखिए, मान लीजिए कि चार अप्रैल को दे दिया है रविवार, आपसे पूछा है सात जून को बताइए कौन सा दिन होगा। अरे भाई सात जून को कौन सा दिन होगा? डरने की तो बात है नहीं। अब आइए, अप्रैल से शुरू किया था, जून तक गया है, तो अप्रैल के बाद मई, मई के बाद जून आ गए, जून तक तो पूछा है। अप्रैल होता है कितने दिन का? देखिए यहाँ पे ही मेथड बा, जनवरी इकतीस, फरवरी अट्ठाईस उनतीस, मार्च इकतीस, अप्रैल होता है तीस, नीचे गबरा में आया तीस, तीस, आ तीस में से चार दिन तो बता ही दिया, तो बचा क्या दिन? छब्बीस दिन। और मई में होता है इकतीस, और जून में सात दिया है, नहीं जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई। अब देखिए, और सात से भाग दिए, सात दिन पर दिन होता है दोबारा आ जाता है, सत्या इक्कीस तो पाँच, सात चक अट्ठाईस तो तीन, और सात से सात तो जीरो। अब कितना आया? आठ आया। और सात दिन पर रिपीट होता है, याद रखिए एकदम दिमाग में, सात से भाग दीजिए, एक बार लगेगा, एक शेष गिरा, अब जो शेष गिरा वही ने में जोड़िएगा, आगे बढ़ना हो तो जोड़िए, अब पीछे हटना हो तो घटाइए। तो यहाँ पे रविवार में एक जोड़ दीजिएगा तो सात जून को कौन सा दिन आ जाएगा भाई? सोमवार आएगा कि नहीं बोलो तो आएगा ना। अब एक क्वेश्चन देखता हूं कि आप क्या करते हैं, बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अब तक तो आप बनाते गए बड़ा आसानी से। क्वेश्चन है कि दो फरवरी को अगर मंगलवार है, दो फरवरी को मंगलवार है, तो चार अप्रैल को कौन सा दिन होगा? आ, आप लगे खटखटा बनाने, अरे बताइए, फरवरी आपको पता है कि कौन साल का है? अधि वर्ष है, लीप ईयर है कि सामान्य वर्ष है, पता ही नहीं है। तो क्या आप फरवरी में कितना दिन लीजिएगा, 28 लीजिएगा कि 29 लीजिएगा, पता ही नहीं चलता है। यानी आंकड़ा जो है आपका अपर्याप्त है। अगर वर्ष दे देता तब निकल जाता। आंकड़ा अपर्याप्त, डाटा इनसफिशिएंट है, डीआई, यानी आपका आंसर हो जाएगा डीआई, डाटा इनसफिशिएंट या आंकड़ा अपर्याप्त है। तो कैसा लगा वीडियो? अगर आपको वीडियो सबसे अच्छा लगा तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना ना भूले, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन पहुंचे। अगर चाहते हो कि इसी तरीके के और वीडियो बनाता रहूं और आपको सिखाता रहूं तो आप तैयार हो जाए, है ना? तैयार? वी रेडी? बिल्कुल तैयार, बेस्ट ऑफ लक के साथ। और आप लगातार वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक बटन को जरूर दबा दीजिएगा नीचे, ठीक है। आप जितना ज्यादा इसको शेयर कीजिएगा, जितना सब्सक्राइबर बढ़ाइएगा, उतना ही तो हमें मोटिवेशन मिलेगा। आपसे तो मैं एक रुपया लेता भी नहीं हूं। जब मैं आपके लिए जी जान लगा रहा हूं तो आपका भी कर्तव्य है कि शेयर सारे दोस्तों में फैला दे और एक क्रांति ला दे इस चैनल को, ताकि मैं आपके लिए एक से बढ़कर हर विषय का लाता रहूं। नहीं तो फिर मिलते हैं एक और वादे के साथ। तब तक be enjoy, take care, thanks for watching, keep watching. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान, भारत माता की जय। आँखों में नींदे न दिल में करार, आँखों में नींदे न दिल में करार, मोहब्बत क्या चीज होती है यार, मोहब्बत क्या चीज होती है यार, आँखों में नींदे न दिल में करार, मोहब्बत क्या चीज होती है यार, कभी बेखुदी तो कभी इंतजार, कभी बेखुदी तो कभी इंतजार, मोहब्बत क्या चीज होती है यार, मोहब्बत क्या चीज होती है यार। दर्द उठे प्यास जगे याद सताए, कोई सदा शाम शहर पास बुलाए, दर्द उठे प्यास जगे याद सताए, कोई सदा शाम शहर पास बुलाए, रात ढले धूप खिले आए सवेरा, चाहतों के आशिया में दिल का बसेरा, बेकरारी है जाने क्यों सनम, आँख है खुली नींद में है हम, हर घड़ी है दिल पे कैसा ये खुमार, आँखों में नींदे न दिल में करार, आँखों में नींदे न दिल में करार, मोहब्बत क्या चीज होती है यार, मोहब्बत क्या चीज होती है यार, आँखों में नींदे न दिल में करार, मोहब्बत क्या चीज होती है यार।